तो महाराष्ट्र में सीएम पद को लेकर सस्पेंस इस समय बरकरार है। इस पर चर्चा के लिए हमारे साथ हमारे वरिष्ठ संवाददाता राजकुमार चौधरी जुड़ गए हैं सीधा न्यूज़ रूम से। राजकुमार, देखिए, कल भी हम इस बारे में बात कर रहे थे, कल की बैठक के बाद इससे पर्दा उठ सकता है, लेकिन अभी तक इससे पर्दा नहीं उठा। ये किस ओर इशारा कर रहा है? क्योंकि अगर आप devendra fadnavis पर श्योर हैं तो नाम का ऐलान आखिर क्यों नहीं हो रहा है? क्या कुछ खबर आ रही है अंदर खाने से?
देखिए निशु, राजनीति जो है वो बड़ा अजीब सा एक कुल मिला के अगर हम कहें तो एक क्षेत्र है।
हम्म।
और इस क्षेत्र में जो लोग काम करते हैं वो स्वाभाविक तौर पर संभावनाओं के साथ रहते हैं।
हम्म।
संभावनाएं कब कैसी बनती हैं कुछ पता नहीं, लेकिन गणित का आंकड़ा जो है वो अपने आप में सारी बातों को स्पष्ट करता है।
हम्म।
एक सौ बत्तीस, सत्तावन और इकतालीस, इससे सहज अंदाजा लगाया जा सकता है कि मुख्यमंत्री भारतीय जनता पार्टी का बनेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
कौन होगा, कैसे होगा, ये पार्टी आला कमान तय करेगी।
हम्म।
विधायक चुनेंगे, विधायक दल का नेता चुना जाएगा और तमाम तरह की जो फॉर्मेलिटीज हैं वो पूरी की जाएंगी। लेकिन कल की जो ये बैठक है, तीन घंटे जो ये बैठक चली है, इस बैठक से जो एक तस्वीर बाहर निकल के आई, वो तस्वीर कहीं ना कहीं एक बात जरूर तय करती है कि अमित शाह जो फैसला ले लेंगे वो फैसला कहीं ना कहीं पार्टी के तमाम नेताओं को मानना होगा।
हम्म।
वो फैसला पार्टी का फैसला होगा।
हम्म।
उस फैसले में अगर देखा जाए तो अजीत पवार जो है वो एक गुलदस्ता देते हुए दिख रहे हैं अमित शाह जी को।
हम्म।
अमित शाह को गुलदस्ता दे रहे हैं अजीत पवार और बगल में खड़े हुए हैं शिंदे, और शिंदे की बिल्कुल बगल में खड़े हैं फडणवीस। तो एक बात स्पष्ट तौर पर तय हो गई है कि बॉडी लैंग्वेज स्पष्ट तौर पर बता रही है कि उप मुख्यमंत्री शिंदे जो है वो बनने जा रहे हैं।
हम्म। हम्म।
फडणवीस मुख्यमंत्री होंगे या कोई और मुख्यमंत्री होगा, ये भारतीय जनता पार्टी जो है वो कहीं ना कहीं ठप्पा लगाएगी।
हम्म।
लेकिन शिंदे उप मुख्यमंत्री बनने की तरफ अग्रसर नहीं है। बड़ा दिल करना होता है, एक पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं और जिस तरीके से उन्हें लाडला भाई कहा गया तो स्वाभाविक तौर पर यह हो सकता है कि उन्हें समायोजित किया जा सकता है सेंटर में।
हम्म।
आज जो ये बैठक होनी है, इस बैठक में बहुत अहम फैसला होगा। उस जो फैसला है, जो फैसला कल हो गया, क्योंकि जब यहाँ से वापस गए तो वापस जाते हुए अजीत पवार और devendra fadnavis एक साथ गए, लेकिन जो शिंदे हैं, eknath shinde, वो अलग अपने रास्ते से गए।
हम्म। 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 हम्म।
तो एक बात तो जरूर तय है कि रास्ते अलग अलग हो गए हैं और चीज़ें, एक बात स्पष्ट तौर पे तय है कि जो गणित का आंकड़ा है, वो गणित का आंकड़ा ये कहता है कि भारतीय जनता पार्टी सबसे बड़ी पार्टी है, उसके बाद सेकंड पोजीशन में eknath shinde आते हैं और eknath shinde के साथ साथ चौथे पायदान पर खड़े, तीसरे पायदान पर खड़े हुए हैं अजीत पवार।
हम्म।
तो अजीत पवार और भारतीय जनता पार्टी के अगर गणित मिला लेते हैं तो स्वाभाविक तौर पर जो आंकड़ा है वो आंकड़ा बिल्कुल स्पष्ट तौर पर पूर्ण बहुमत हो जाता है। और उन्होंने स्पष्ट भी कर दिया अजीत पवार ने कि भाई मैं बिना समर्थन, बिना किसी शर्त के समर्थन दूंगा।
हम्म।
तो ये राजनीति में इनके मायने होते हैं, इन बयानों के मायने होते हैं।
हम्म।
हालांकि बयान कब पलट जाएं कुछ पता नहीं होता, लेकिन कोई पलटने की स्थिति में इसलिए इसलिए नहीं है क्योंकि भारतीय जनता पार्टी का जो आंकड़ा है 132, 145 चाहिए, 132 से अगर 45 को हटाए थे तो 7 5 12, केवल 12 विधायकों की आवश्यकता होती है और 12 विधायक कहीं से भी अरेंज इस स्थिति में जो है वो अरेंज हो सकता है।
हम्म। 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 हम्म।
अब स्थिति बनती है मंत्रालय किसको क्या मिलेंगे, मंत्रालयों का किस तरीके से बंटवारा हो।
हम्म। हम्म।
तो स्वाभाविक तौर पर भारतीय जनता पार्टी बड़ी पार्टी है तो 20 मंत्रालय मुझे लगता है कि शायद भारतीय जनता पार्टी के हक में आएंगे और बाकी जो मंत्रालय हैं उनमें वो जो है वो बटेंगे।
हम्म।
अब स्थिति आज जो ये बैठक है, इस बैठक में स्थिति साफ हो जाएगी आज शाम को पाँच बजे तक। आज दोपहर को एक बैठक होनी है, कल बैठक में फैसला हो चुका है एक तरह से, केवल उस पर जाकर ठप्पा लगना है और एक संयुक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस करके स्पष्ट तौर पर विधायक दल का नेता किसको बनाया जाता है ये हमें देखना होगा और इसका हमें मुझे लगता है कि इंतजार करना चाहिए।
हम्म। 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 बिल्कुल राजकुमार, आपने बारीकियों को समझा है कि कौन साथ गया कौन अलग गया, समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी है क्योंकि इसी के चलते जो है राजनीति आपको समझ में आती है कि बयान आप कुछ भी दें लेकिन आपका अलग जाना कुछ और दर्शाता है। ये बारीकी आपने हमारे दर्शकों तक पहुंचाई। और इसी के साथ बात की जाए, जैसे कि आप बता रहे हैं कि कौन होगा सीएम, इस पर बीजेपी ठप्पा लगाएगी। devendra fadnavis सबसे ज़्यादा जो है प्रबल दावेदार के तौर पर देखे जाते हैं, लेकिन उनके साथ क्या कोई ऐसा नाम है जो एकदम से शॉकिंग, हर बार बीजेपी कुछ ऐसा करती हुई नजर आए, तो कोई अलग नाम दिख रहा है क्या बीजेपी की ओर से कि वो भी शायद बन जाए?
देखिए निशु, बहुत अहम फैसला है, अहम फैसला, आपका सवाल बहुत अहम है और बहुत गंभीर सवाल है।
हम्म। हम्म।
इस गंभीर सवाल की गंभीरता हमें शायद इसी से समझ लेनी चाहिए क्योंकि नागपुर जो है वो महाराष्ट्र का हिस्सा है और नागपुर में आरएसएस का मुख्यालय है।
हम्म। हम्म।
जब आरएसएस जो है वो मध्य प्रदेश और राजस्थान में कुछ इस तरीके के जो फैसले हैं वो करा सकती है, तो फैसला यहाँ भी हो सकता है स्वाभाविक तौर पर।
हम्म। हम्म।
देखिए लेकिन लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें बहुत सहज और सबल तरीके से जाना चाहिए क्योंकि 132 सीटों को लेकर कौन सी पार्टी आगे आई है। devendra fadnavis का सबसे बड़ा जो प्लस पॉइंट है वो ये है कि उनका कोई विरोधी नहीं है, उन्हें को उन्होंने अपना कोई राजनीति में विरोधी नहीं बनाया।
हम्म, बिल्कुल।
विरोधी बन जाते हैं कई बार, लेकिन उन्होंने उस तरीके से नहीं बनाया। मुख्यमंत्री रहते हुए उन्होंने पार्टी को बहुत बैलेंस, आरएसएस और भारतीय जनता पार्टी को बैलेंस करके चले।
हम्म। और उनके बयान भी काफी तोल मोल कर वो देते हैं हमेशा से।
कहीं उनका इस तरीके का कोई बयान नहीं आया कि इस तरीके की कोई व्यवस्था नहीं आई। बिल्कुल स्वाभाविक, मैं मैं वही मैं मैं वही आ रहा हूँ।
हम्म।
और एक मुख्यमंत्री के बाद फिर उप मुख्यमंत्री बन जाना, पार्टी आला कमान ने फैसला लिया कि आप उप मुख्यमंत्री बनिए तो बन गए।
हम्म।
उप मुख्यमंत्री बनकर हमेशा साथ खड़े रहे।
हम्म।
अब ये जो 132 सीटें आई हैं, इन 132 सीटों पर कौन दावा करेगा? devendra fadnavis ही कहीं ना कहीं आगे लड़ रहे थे और अगुवाई कर रहे थे।
हम्म।
तमाम तरह की जो पार्टी की जो रणनीति थी उस रणनीति से बिल्कुल पार्टी पार्टी लाइन से अलग नहीं गए। तो उनका कोई माइनस पॉइंट इसलिए नहीं है कि शायद उनके, क्योंकि वो आरएसएस के भी इतनी चहेते हैं और मूल से आते हैं, स्वाभाविक तौर पर वो उन्होंने पार्टी के लिए काम किया है और एक जो स्वयंसेवक है उसके तौर पर उन्होंने अपना राजनीतिक कैरियर शुरू किया।
हम्म। हम्म।
तो इस समय की जो हालात और परिस्थिति, क्योंकि गठबंधन की सरकार चलाना और इस स्थिति में आ जाना हो सकता है, क्योंकि 133 पर लड़े तो 132 ले आए, तो बहुत नज़दीक पहुंच गए। शायद हो सकता है कि सारे दो सौ अट्ठासी सीटों पर लड़ते तो स्पष्ट बहुमत की सरकार आ जाती और पहली बार इतना प्रचंड बहुमत भारतीय जनता पार्टी लेके आई है, तो कहीं ना कहीं दावा उनका बनता है।
बिल्कुल।
लेकिन फिर वही बात आ जाती है कि अंतिम फैसला कौन होता है, कौन आता है, किस कार्यकर्ताओं को आगे लेके आते हैं, इसके लिए हमें शायद इंतजार करने की आवश्यकता है।
हम्म। हम्म।
लेकिन devendra fadnavis की राह में कोई रोड़ा अभी तक नहीं है।
हम्म। यानी आरएसएस के मायने से भी devendra fadnavis जो है प्रबल दावेदार के तौर पर यहाँ पर देखे जा रहे हैं और देखे जाएं भी क्यों ना, क्योंकि हमेशा से जो मोर्चा उन्होंने महाराष्ट्र में संभाला है, चाहे वो जोड़ तोड़ की राजनीति हो, किसी और को तोड़कर बीजेपी के साथ लाना हो, देन उन्हें सत्ता पर बिठाना हो, तो इसमें कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा रोल devendra fadnavis का रहा है। और इसी के साथ अजीत पवार की अगर हम बात करें तो गुलदस्ता उनको देना, उनका भी क्या वो इस माइंडसेट से अब बटेंगे तो कटेंगे को लेकर वो जो प्रचार के दौरान जो है थोड़े कटते हुए नजर आ रहे थे, शायद अपने वोट बैंक के जरिए के वजह से शायद वो कट रहे थे, क्या अब devendra fadnavis की बात से वो सहमत है?
देखिए, अगर अजीत पवार की बात करें तो अजीत पवार के जो थोड़ा सा इतिहास है, थोड़ा सा पीछे आगे चले जाते हैं, तो अजीत पवार जो है उस पाठशाला के नीचे बैठ के, मतलब उन्होंने उस पाठशाला में राजनीति का काखा गा सीखा है जिसको अजीत पवार कहा जाता है।
हम्म। हम्म।
अजीत पवार जो है वो शरद पवार के बेटे हैं और वो मराठा राजनीति के अपने आप में बड़े सक्रिय सिपाही रहे हैं। अड़तीस साल की उम्र, देखिए कांग्रेस को तोड़कर और मुख्यमंत्री बन जाना ये बहुत बड़ी बात होती है। अड़तीस साल की उम्र, सबसे कम उम्र के मुख्यमंत्री महाराष्ट्र के, अभी तक उन्हीं का कहीं ना कहीं नाम आता है। तो शरद पवार एक बड़ा नाम रहा है। शरद पवार की पार्टी एक बड़ी पार्टी है, उन्होंने अलग पार्टी बनाई। सुप्रिया सुले उनकी बेटी हैं, वो आगे चल रही हैं, वो राजनीतिक महत्वाकांक्षा उनकी अलग हुई। उस पार्टी को तोड़कर अलग पार्टी अजीत पवार के साथ ले आना, आज शरद पवार जो है वो दस विधायकों के साथ खड़े हुए हैं, लेकिन अजीत पवार आज ठीक ठाक पोजीशन में है।
हम्म।
इकतालीस विधायक बहुत विधायक होते हैं और उन्होंने राजनीति की एक, क्योंकि उनके सामने एक राजनीतिक भविष्य पड़ा हुआ है और मुझे लगता है कि शायद शरद पवार उम्र के उस पायदान पे हैं, उनकी राजनीति जो है, राजनीतिक विरासत जो है उसको लेकर तमाम तरह की जो व्यवस्थाएं हैं वो चल रही थी।
हम्म।
सुप्रिया सुले अपनी तरफ लड़ रही थी और अजीत पवार इधर हो रहे थे, लेकिन आज अजीत पवार पावर में है। अगले पाँच साल सरकार रहेगी और पाँच साल में बहुत कुछ बदल जाता है।
निशु, ये मान के चलिए कि अजीत पवार का राजनीतिक कैरियर जो है वो बहुत अच्छा है। जिस तरीके की बॉडी लैंग्वेज है, जिस तरीके से वो साथ में खड़े हुए हैं, साथ गए हैं, तो स्वाभाविक तौर पर वो एक सुलझे हुए नेता हैं।
हम्म।
और जिस तरीके से पहले भी हुआ कि वो गए और जाकर फिर समर्थन ले लिया, फिर तो कुछ घंटों बाद समर्थन वापस कर लिया, तो वो तमाम जो व्यवस्थाएं हैं, राजनीति का एक हिस्सा होता है, अपने आप को कई बार अपनी जो बखत है वो बता बनानी पड़ती है राजनीति में।
हम्म। हम्म। हम्म।
और आज अजीत पवार बहुत महत्वपूर्ण पोजीशन में खड़े हैं, मुझे लगता है कि शायद डिप्टी सीएम के साथ साथ बहुत महत्वपूर्ण मंत्रालय उनके पास रहेंगे।
हम्म और इस बार का चुनाव उनके लिए बहुत ज्यादा जरूरी था, क्योंकि अगर इस बार वो हारते तो वापस कमबैक करना उनके लिए बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाता। अब देखना होगा इस पर से पर्दा आज की मीटिंग के बाद उठता है नहीं कि कौन होगा महाराष्ट्र का महाराज। फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया राजकुमार हमारे साथ जुड़ने के लिए, इस चर्चा के लिए।